हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सीखेंगे Busy में GST Invoice कैसे बनाते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह है स्क्रीन पे एक प्रीव्यू GST Invoice का। यहाँ कंपनी का नाम, एड्रेस, ईमेल आईडी और ये हैं कुछ कस्टमर्स की डिटेल्स और यहाँ डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स और नीचे देखेंगे इस प्रकार का ये पूरा इनवॉइस है। लेकिन साथ में आपको बताऊंगा कि इसी इनवॉइस को अगर आप चाहते हैं कि 4 इंच या 3 इंच में प्रिंट करना चाहते हैं, जैसे आपका पोर्टेबल प्रिंटर है, तो उसे भी कैसे बनाएंगे आपको बताऊंगा दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इसे क्लोज करेंगे पहले यहाँ से और स्केप करके मैं बाहर आ जाता हूँ, क्योंकि मैं स्टार्टिंग से आपको बताऊँगा कि कैसे इसे बनाएंगे। तो यस कर लेते हैं और मैं यहाँ से इसे क्लोज ही कर लेता हूँ। तो दोबारा से इसे ओपन कर लेंगे। Busy को ओपन करने के बाद यहाँ पर सिंपल ओके करेंगे, क्योंकि ये डेमो मोड है। अगर आपको ये डाउनलोड करना है तो डाउनलोड करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आप यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम नई कंपनी बनाएंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हम कंपनी की जो इन्फॉर्मेशन है उसे फिल करेंगे। यहाँ बिजनेस का नाम आ जाएगा, यानी बिजनेस एग्जाम्पल आपकी जो शॉप है उसका नाम, और ये प्रिंट नेम ऑटोमेटिकली आ जाएगा एंटर करने के बाद। यहाँ पर हम कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से हम स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर अपने हिसाब से यहाँ सर्च कर लेंगे। अब यहाँ डेट हमेशा यही रहती है, फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल हमेशा यही डलेगी। तो आप यहाँ एंटर करेंगे। इसमें हम एड्रेस फिल कर लेंगे, कंप्लीट एड्रेस। यहाँ कंपनी का सी नंबर एंटर करेंगे और यहाँ पर हम पैन कार्ड एंटर करेंगे, पैन कार्ड नंबर। यहाँ पर वार्ड नंबर आएगा, यहाँ पर टेलीफोन नंबर, फैक्स नंबर, लेकिन आजकल ये सब यूज़ होता नहीं है, फैक्स बंद है और टेलीफोन नंबर भी यूज़ नहीं होता, तो यहाँ पर मेल आईडी एंटर कर देंगे। मैं यहाँ पर example at the rate Gmail dot com enter कर रहा हूँ, आप अपनी मेल आईडी एंटर करेंगे। यहाँ पर डालते हैं हम जीएसटी नंबर। तो जो जीएसटी नंबर होता है यहाँ पर एंटर करते हैं। मैं बस यहाँ एग्जांपल के तौर पर लिख रहा हूँ इसे। तो आप यहाँ लिखेंगे रियल जीएसटी नंबर जो भी होगा, रेगुलर कर देंगे और यहाँ हम करेंगे सेव पर क्लिक करके यस कर लेंगे। यस कर देने के बाद कंपनी जब क्रिएट हो जाएगी, कंपनी जब क्रिएट हो जाएगी तो उसके बाद हमें यहाँ पर कुछ अकाउंट्स एंटर करने होंगे। मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे बनाएंगे। यहाँ ओके करेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे यूज़र नेम जो हम चाहते हैं, ताकि इसको लॉगआउट करने के बाद सिर्फ हम ही ओपन करें, तो इसके लिए यूज़र अकाउंट बनाना कंपलसरी है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पासवर्ड इसका, तो आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर देंगे। ये करना, एंटर करना कंपलसरी है, तो यस करेंगे, सेव कर लेंगे।
इसके बाद आपको करना है यहाँ से एग्जिट, बाहर आना है और यहाँ जाना है एडमिन में, मास्टर्स में, अकाउंट में ऐड करना है हमें यहाँ पर। अगर हम खुद परचेज़ करके लेकर आएंगे फिर सेल करेंगे तो हमें अपना नाम भी यानी अपनी कंपनी का नाम भी यहाँ पर मेंशन कराना होगा। तो हम यहाँ अपनी कंपनी का नाम लिख देंगे, क्योंकि हम पहले परचेज़ ही करेंगे तब हम सेल करेंगे, या हम पहले से परचेज़ कर चुके होंगे तब हम सेल करेंगे। तो मैं इस वीडियो में कम्प्लीटली बताने वाला हूँ, आप वीडियो को अंत तक देखें। एंटर करेंगे और यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे कि जो कस्टमर होता है, जब हम खरीदते हैं तो हम खुद भी वहाँ कस्टमर होंगे। तो यहाँ सन्ड्री डेबिटर्स में आएगा, एंटर करेंगे। ओपनिंग बैलेंस अगर हमारा कुछ है, प्रीवियस ईयर्स बैलेंस कुछ है अगर है तो वो भी एंटर करेंगे। तो यहाँ पर मुझे फ़िलहाल एंटर नहीं करना है, खाली छोड़ देंगे। इधर के लिए जब ओपनिंग बैलेंस होगा, ओपनिंग बैलेंस जब होगा तब एंटर करेंगे और प्रीवियस ईयर बैलेंस अगर होता है तब एंटर करेंगे। तो मैं फ़िलहाल खाली छोड़ता हूँ। यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर एड्रेस, कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे, स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। अगर हम यहाँ रजिस्टर्ड हैं यानी हमारे पास जीएसटी नंबर है तो हम यहाँ करेंगे रजिस्टर्ड, तो हमारा जीएसटी नंबर यहाँ एंटर किया जाएगा। लेकिन अगर हम रजिस्टर्ड नहीं है यानी हर कस्टमर रजिस्टर्ड तो होता नहीं है, तो यहाँ कर देंगे हम अनरजिस्टर्ड, क्योंकि अगर हम यहाँ रजिस्टर्ड कर देते हैं तो बिना जीएसटी नंबर एंटर करे आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ये एरर अलर्ट करेगा। तो यहाँ फिलहाल हम ब्लैंक छोड़ देंगे। यहाँ पर फिल करेंगे आधार नंबर, टिन नंबर होता है टैक्स इन्फॉर्मेशन नंबर, तो ये भी फिल करेंगे अगर बताया जाता है तो। यहाँ पैन कार्ड नंबर आएगा, वार्ड नंबर, ईमेल आईडी, तो यहाँ मैं ईमेल आईडी लिख देता हूँ। यहाँ टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर फिल कर देंगे, तो मैंने एग्जांपल लिखा है ये, एंटर करेंगे यहाँ से। टेलीफोन नंबर अब यूज़ होते नहीं है, फैक्स नंबर अब यूज़ होते नहीं है, contact person, transport, station, pin code, pin code enter करेंगे और यहाँ पर हम कर देंगे सेव। इसी प्रकार से हम अपने कस्टमर का नाम भी यहाँ पर एंटर करेंगे। तो मैं एंटर करता हूँ यहाँ से। कस्टमर है तो ये भी इसी में ही आएगा, सन्ड्री डेबिटर्स में। यहाँ पर एंटर करेंगे और इसका जो एड्रेस है वो फिल कर लेंगे। ध्यान रहे मैं दोनों को अलग-अलग मतलब एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने पहले अपना नाम यहाँ दिखाया था यानी अपनी कंपनी का नाम, क्योंकि जब तक हम खुद परचेज नहीं करेंगे तो सेल कैसे करेंगे इसके लिए। और नेक्स्ट यहाँ पर मैंने कस्टमर का नाम लिखा है तो यहाँ कस्टमर का नाम लिखेंगे, जो भी कस्टमर का नाम होगा।
एंटर करेंगे यहाँ से, एंटर एंटर, सेम वे इसे भी एंटर कर देंगे। तो मैं लास्ट तक एंटर कर देता हूँ और पिन कोड लिख के एंटर कर देंगे बस। बाकी जो कस्टमर की जानकारी आपको बताई जाएगी, जो भी इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी, आपको यहाँ फिल करनी ज़रूरी होगी। तो सेव कर देंगे यहाँ से। अब यहाँ हम करेंगे क्विट। क्विट करने के बाद हम जाएंगे आइटम में। तो आइटम्स में हम यहाँ क्लिक करने के बाद जब ऐड करेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे आइटम का नाम, जो भी हम आइटम बेच रहे हैं, सेल कर रहे हैं, तो यहाँ लिख देंगे। अब उसको यहाँ पर हम एंटर करने के बाद जनरल रहेगा। यहाँ पर एंटर करेंगे तो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना होगा इसका यूनिट, जो कि ऑलरेडी इसमें बना हुआ रहता है, लेकिन टैली में बनाना पड़ता है। तो सिर्फ यहाँ लिखना होगा पीसीएस, वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहाँ पर हम जब लिखते हैं जब हमारे पास क्वांटिटी अवेलेबल होती है, मतलब हमारे पास कुछ पीस पहले से ही हैं सेलिंग करने के लिए, मतलब हमने पहले से ही परचेज़ कर रखे हैं, तो हम यहाँ लिखेंगे। अगर हमने पहले से परचेज़ नहीं किए हैं, अब परचेज़ करेंगे तो यहाँ नहीं लिखेंगे, तो इसे खाली छोड़ देंगे। अब टैक्स की जो कैटेगरी है वो कितने परसेंट है तो वो आपको बताया जाएगा। तो एग्जांपल मैंने 18% किया। अब यहाँ पर जो एच एस एन कोड है वो आपको ये भी बताया जाएगा कि हर जो प्रोडक्ट का होता है उसका एच एस एन कोड क्या होगा। मैंने यहाँ पर एग्जांपल किया है थ्री नाइन डबल जीरो, ये एग्जांपल है। अब सेल प्राइस क्या है, परचेज प्राइस क्या है, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। लेकिन अगर अभी हमें नहीं पता है तो परचेज करने के बाद पता चलेगा, तो उसके बाद हम तभी लिख देंगे, इसकी ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। तो सेव कर देंगे, यहाँ से क्विट कर देंगे। अब हम आइटम को पहले परचेस कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास आइटम है ही नहीं। अब ये चेक कैसे करेंगे हमारे पास आइटम है या नहीं, तो इसके लिए हम जाएंगे बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट पर क्लिक करने के बाद अब देखेंगे यहाँ पर दिखा रहा है बैलेंस शीट किस लिए जनरेट करना है, मंथ वाइज या डेट वाइज। लेकिन मंथ वाइज हम जब करते हैं जब हमारे पास ये फुल वर्जन होता, लेकिन ये डेमो कॉपी है तो हमें यहाँ करना होगा डेट वाइज और यहाँ ओके कर देंगे। देखेंगे हमारे पास यहाँ पर कुछ भी नहीं है, सब और एवरीथिंग इज़ ज़ीरो. ठीक है, सारी चीज़ें क्या हैं, जीरो हैं। करंट एसेट्स पे अगर डबल क्लिक करते हैं, स्टॉक इन हैंड पर डबल क्लिक करते हैं, तो यहाँ सारे जो स्टॉक हैं सब जीरो हैं, कुछ भी नहीं है हमारे पास। अब हम पहले परचेज़ कर लेते हैं तभी तो सेलिंग करेंगे। तो इसे यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद हम यहाँ आइटम को करेंगे परचेज, ट्रांजेक्शन्स के अंडर में परचेज कर लेंगे और यहाँ करेंगे हम ऐड। अब यहाँ आइटम परचेज कर लेते हैं। एंटर करने के बाद यहाँ पर डेट एंटर करेंगे जिस दिन हम आइटम को परचेज कर रहे होंगे। ये वाउचर नंबर है, यानी ट्रांजेक्शन नंबर, परचेज का ट्रांजेक्शन नंबर क्या है, यानी वन नंबर पे है या सेकंड नंबर पे है, तो मैंने वन नंबर लिखा है, स्टार्टिंग है। यहाँ पर हम जीएसटी लगाएंगे एटीन परसेंट, एंटर करेंगे। पार्टी का नाम क्या है सेलेक्ट करेंगे, यानी हम खुद परचेज कर रहे हैं पहले, तो हम यही सेलेक्ट कर लेंगे। यस करेंगे क्योंकि ये दिखा रहा है कि आप एंटर कर रहे हैं एक सेंट्रल ट्रांजेक्शन को, तो क्या पार्टी सेम स्टेट से बिलोंग करती है या नहीं, तो यहाँ करेंगे यस। एंटर करने के बाद इसे एंटर करेंगे, एंटर एंटर, यहाँ एंटर करेंगे और यहाँ स्पेस बटन प्रेस करने के बाद, स्पेस बटन प्रेस करने के बाद आइटम को सेलेक्ट कर लेंगे कि आइटम कितने परचेज कर रहे हैं। माना मैंने सिक्स पीस परचेज कर लिए, अब एक पीस कितने का, तो वो आपको बताया जाएगा कितने रुपए का है, एक पीस है। तो मैंने यहाँ पर एंटर किया।
और ऑटोमेटिकली जो टोटल वैल्यू है यहाँ आ जाएगी। क्लिक करेंगे हम यहाँ पर तो लिखेंगे हम सी जी एस टी और यहाँ यस करेंगे। यस करने के बाद हम यहाँ पर लिखेंगे कितना परसेंट इसका रेट है, तो नाइन परसेंट, क्योंकि हाफ लगाएंगे हम एटीन परसेंट का हाफ। तो यहाँ पर भी हम लिखेंगे नाइन परसेंट, लेकिन आप देख पा रहे हैं कि दोनों की जो वैल्यू है वो डिफरेंट है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो ये आई ये वैल्यू है आइटम की और प्लस जो नाइन परसेंट वैल्यू है, दोनों को इन्हें कैलकुलेट करके प्लस करके तब इसे कैलकुलेट किया है, क्योंकि ये ट्रायल वर्जन है। मैंने आपको पहले से बताया हुआ है कि ये डेमो कॉपी है। तो यहाँ पर क्लिक करके हम खुद ही लिख देंगे मैनुअली टेन फाइव थ्री जीरो, एंटर कर देंगे और सेव करने के बाद इसे यस करेंगे, यस करेंगे, यहाँ पर भी यस करेंगे, यस यस ओके करना है, लेकिन आपको समझ के तब ओके करना है कि हाँ क्या मतलब है इसका। ओके करेंगे और ट्रांसपोर्ट की हमारे पास डिटेल्स नहीं है तो यहाँ ओके कर देंगे। अब क्विट करेंगे यहाँ से और हम देखेंगे हमारे पास जो बैलेंस शीट में स्टॉक आया है कि नहीं, तो यहाँ क्लिक करेंगे और डेट वाइज पर क्लिक करेंगे यहाँ पर और यहाँ पर हम करेंगे ओके। देखेंगे हमारे पास करंट एसेट्स में डबल क्लिक करने के बाद कुछ आइटम हमारे पास आ चुके होंगे, तो डबल क्लिक करेंगे, देखेंगे कि यहाँ पर हमारे पास दिखा रहा है ये हमारे पास आइटम्स हैं। डबल क्लिक कर लेते हैं, देखेंगे यहाँ पर हमारे पास सिक्स पीसेज हैं जिसकी वैल्यू पर पीस ये वैल्यू है और टोटल वैल्यू ये है, मतलब यहाँ पर कम्प्लीटली दिखा रहा है। अब यहाँ हम सेल करेंगे, यानी सेलिंग करने के बाद देखेंगे कि कितने आइटम हमारे पास बचते हैं, ये भी सारा यहाँ पर बैलेंस शीट में दिखाई देगा। तो इसके लिए हम सेल्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ ऐड कर लेंगे। अब ऐड करने के बाद एंटर करके यहाँ से डेट डाल देंगे और यहाँ एंटर करने के बाद यहाँ आ जाएंगे हम जीएसटी टाइप में, एंटर करेंगे, सेलेक्ट करेंगे हम पार्टी का नाम, एंटर करेंगे और यस करेंगे। यस करने के बाद एंटर करके यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे आइटम नेम और यहाँ पर हम लिखेंगे कितने पीस हम उसको सेल कर रहे हैं। तो एग्जांपल मैंने एक लिखा और एक लिखने के बाद यहाँ लिखेंगे उसका कितना रेट है, माना बीस हज़ार रुपये मैंने इसके रेट लगाया। अब यहाँ क्लिक करके आएंगे तो यहाँ लगाएंगे हम सी जी एस टी और यहाँ करेंगे यस। यहाँ लिखेंगे कितना परसेंट इसका रेट है, नाइन परसेंट सेम, और यहाँ भी लिखेंगे हम नाइन परसेंट सेम। लिखेंगे यहाँ पर एटीन डबल जीरो, क्योंकि हमें मैंने बताया था आपको कि यहाँ पर ये ट्रायल वर्जन होने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम आती है इसमें। सेव कर देंगे, यस करेंगे, यहाँ पर यस करेंगे, यहाँ भी यस करेंगे, ओके करेंगे, ओके करके और प्रिंट करना चाहते हैं तो इस इनवॉइस को प्रिंट करना चाहते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सेल्स इनवॉइस को प्रिंट करने के लिए दिखा रहा है, तो यहाँ यस करेंगे। और हम किस साइज़ में चाहते हैं प्रिंट करना, तो स्टैंडर्ड साइज़ या ए ए फाइव यानी हाफ पेज या थ्री इंच या फोर इंच, तो मैं करूँगा यहाँ से फ़िलहाल स्टैंडर्ड साइज़, तो प्रीव्यू कर देंगे और यस कर लेंगे। यस करने के बाद हम यहाँ करेंगे सेव पर क्लिक और देखेंगे हमारा जो GST Invoice है कम्प्लीटली आ चुका है। लेकिन आपको अगर ये कहता है कि हमारे पास प्रिंटर छोटा है, पोर्टेबल प्रिंटर, तो इसे पोर्टेबल प्रिंटर के अकॉर्डिंग कर दीजिए। तो कैसे करेंगे मैं आपको यही बताऊंगा कि इस, इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे पोर्टेबल प्रिंटर के लिए, एक प्रिंट आउट निकालना है तो। तो देखेंगे पहले यहाँ पर ये कम्प्लीटली इस तरह से आ चुका है।
अब हम चाहते हैं कि इसे बिल्कुल छोटा सा प्रिंट करके निकालें, तो बैक करके आएंगे और हम बैक करके यानी स्केप करके, स्केप बटन प्रेस करके हम जाएंगे इसमें मॉडिफाई में और ओके कर देंगे। ओके करने के बाद हम देखेंगे यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर करेंगे हम सेल्स इनवॉइस। हम चाहते हैं कि यहाँ ए थ्री सॉरी यहाँ पर ए फाइव या फिर स्लिप, यहाँ प्रिंट पर क्लिक कर देंगे। प्रिंट पर क्लिक करने के बाद हम करेंगे सेल्स इनवॉइस पे और यहाँ करेंगे हम स्लिप थ्री इंच या फिर स्लिप फोर इंच, जो आप चाहते हैं ये प्रिंट कर सकते हैं। इस, इस पर क्लिक करने के बाद हम करेंगे प्रीव्यू, देखेंगे इस प्रकार का ये हमारा प्रिंट आ जाएगा। अब ये ज़्यादा छोटा लग रहा है, चाहते हैं थोड़ा बड़ा करना तो इसे क्लोज़ करेंगे और फिर दोबारा प्रिंट के लिए लगाएंगे। यहाँ से सेल इनवॉइस पर क्लिक करेंगे और स्लिप फोर इंच पर क्लिक करने के बाद जब प्रीव्यू देखेंगे तो थोड़ा सा ये लार्ज हो जाएगा पहले के मुकाबले। तो इस तरह से इनवॉइस भी बनाते हैं इसके अंदर, जो कि बहुत ही आसान है। दोस्तों, हमारे चैनल की नई वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।